नमस्कार, आज हम पढ़ेंगे स्पर्श भाग दो से पाठ तीसरी कसम के शिल्पकार शैलेंद्र। इस पाठ के लेखक हैं प्रहलाद अग्रवाल। आइए अब हम जानते हैं प्रहलाद अग्रवाल जी के बारे में। प्रहलाद अग्रवाल जी का जन्म 1947 में मध्य प्रदेश जबलपुर शहर में हुआ। उन्होंने अपनी शिक्षा वहीं से हासिल की। प्रहलाद अग्रवाल जी को हमेशा से साहित्य और फिल्मों में रुचि थी। उन्होंने साहित्य और फिल्मकारों के जीवन, उनके अनुभव को विस्तार से पढ़ा है और लिखा भी है। उनकी कुछ प्रमुख कृतियां हैं खुशबू, सातवां दशक तानाशाह, सुपरस्टार राज कपूर आदि हकीकत आधा फसाना, प्यासा, अतृप्त गुरुदत्त, ओरे मांझी, विमल राय का सिनेमा, महाबाजार के महानायक, 21वीं सदी का सिनेमा, कवि शैलेंद्र जिंदगी की जीत में यकीन। ये थे प्रहलाद अग्रवाल जिन्होंने इस पाठ को लिखा है। आइए जानते हैं इस पाठ के बारे में कि इस पाठ में है क्या। इस पाठ के अंदर ना केवल हम राज कपूर और कवि शैलेंद्र को जानेंगे, बल्कि ये भी जानेंगे कि हिंदी सिनेमा किस तरह से कार्य करता है, क्या ऐसी चीज़ें हैं जिस पर हिंदी सिनेमा, हिंदी जगत चलता है। इस पाठ के माध्यम से लेखक प्रहलाद अग्रवाल जी ने गीतकार शैलेंद्र जी के द्वारा निर्मित पहली और आखिरी फिल्म तीसरी कसम के बारे में उल्लेख किया है। वो कहते हैं कि जब राज कपूर जी फिल्म संगम की सफलता के पैमाने पर खरे उतरे तो इस सफलता ने राज कपूर को आत्मविश्वास से भर दिया और यही कारण था कि उन्होंने एक साथ चार फिल्मों के निर्माण की घोषणा कर दी, जो कि इस प्रकार हैं: मैं और मेरा दोस्त, सत्यम शिवम सुंदरम, अजंता, मेरा नाम जोकर। पर ख़ास बात यह है कि सन 1965 में राज कपूर साहब जब मेरा नाम जोकर का निर्माण शुरू कर रहे थे तो इसके एक भाग के निर्माण में छः वर्षों का समय लग गया और इसी दौरान उन्नीस में कवि शैलेंद्र की फिल्म तीसरी कसम भी प्रदर्शित हुई। लेखक प्रहलाद अग्रवाल जी के अनुसार इस फिल्म में हिंदी साहित्य की अत्यंत मार्मिक कथाकृति को सेल्यूलाइट पर पूरी सार्थकता और सशक्तता से उतारा गया है। प्रहलाद जी कहते हैं कि ये फिल्म नहीं बल्कि सेल्यूलाइट पर लिखी गई एक कविता थी। एक गीतकार के रूप में फिल्मी जगत से जुड़े रहने वाले कवि और गीतकार शैलेंद्र ने जब फणीश्वरनाथ रेणु की अमर कृति तीसरी कसम उर्फ मारे गए गुलफाम को सिने पर्दे पर उतारा तो ये मील का पत्थर साबित हुई थी। और दूसरा ये भी कि इसे हम आज भी याद करते हैं। तीसरी कसम फिल्म नहीं बल्कि कवि शैलेंद्र द्वारा कैमरे की लेंस पर लिखी गई एक कविता थी।
और इस फिल्म ने बहुत सारे पुरस्कार जीते। तीसरी कसम फिल्म कवि शैलेंद्र के जीवन की पहली और अंतिम फिल्म थी और कितनी कमाल बात है कि पहली और अंतिम फिल्म में इतने सारे पुरस्कार जीते थे। ये फिल्म कला से परिपूर्ण थी, जिसके लिए बहुत तारीफ उन्हें मिली और शैलेंद्र की भावुकता पूरी तरह से इस फिल्म में दिखाई देती है। और अभिनय को देखते हुए तीसरी कसम फिल्म राज कपूर के द्वारा उनके जीवन की की गई सभी फिल्मों में सबसे ज़्यादा खूबसूरत मानी जाती है। ये फिल्म शैलेंद्र की पहली फिल्म थी और एक अच्छे और सच्चे मित्र होने के नाते राज कपूर ने इस फिल्म की सफलता के बारे में उन्हें ज़रूर आगाह किया था। आज हम चाहे इस फिल्म को कामयाब माने, लेकिन उस ज़माने में ये कड़वा सच है कि पर्दे पर इस तरह की फिल्म को दिखाना, उसे प्रसारित करना और ऐसे लोगों का मिलना जो इस फिल्म पर यकीन करें, बहुत मुश्किल था। जो भावनाएं इस फिल्म में दिखाई गई हैं उसे समझना और समझाना बहुत ही मुश्किल कार्य रहा। किसी मुनाफे के चलते इस फिल्म को बनाने के लिए शैलेंद्र कभी भी राजी नहीं थे। शैलेंद्र चाहते थे कि जैसा इस कहानी को फणीश्वरनाथ रेणु ने लिखा है, फिल्म पर यानी सिनेमा पर उसको हूबहू वैसा ही दिखाया जाए। इस पाठ में एक जगह हम पढ़ेंगे कि श्री 420 का एक गीत था, प्यार हुआ इकरार हुआ, प्यार से फिर क्यों डरता है दिल। इस पंक्ति में रातों दसों दिशाओं में कहेगी अपनी कहानियाँ, इस पर संगीतकार जयकिशन को आपत्ति थी, लेकिन शैलेंद्र इस पंक्ति को बदलने के लिए तैयार नहीं हुए। वो चाहते थे कि दर्शकों की पसंद का खास ख्याल रखा जाए और किसी फिल्म निर्माता को कोई भी बिना मतलब के किसी चीज़ को दर्शकों को यूं ही नहीं दिखा देना चाहिए। उनका मानना था कि कलाकार का ये कर्तव्य भी है कि दर्शकों की पसंद को अच्छा और सुंदर भी बनाने की कोशिश करनी चाहिए। जो भी गीत उन्होंने लिखे सबने बहुत पसंद किए। शैलेंद्र कभी भी फिल्मी दुनिया के झूठे रंग दिखावे में नहीं रहे, ना उनको माना। उनके अर्थ समुद्र की तरह गहरे होते थे और इसी विशेषता के चलते उन्होंने ना केवल अपनी ज़िंदगी में इसको माना बल्कि फिल्मों में भी उतारा। अपनी फिल्मों में इसी विशेषता का स्वागत भी किया और अपनी निजी ज़िंदगी में भी। शैलेंद्र ने इस फिल्म के साथ न्याय ज़रूर किया क्योंकि ये फिल्म फणीश्वरनाथ रेणु ने लिखी है और जैसा लिखा हुआ है इस कहानी के अंदर उसे ठीक हूबहू वैसा ही पर्दे पर उतारा था। लेकिन सबसे ख़ास बात क्या है कि उसमें दुख को किसी भी तरह बढ़ा चढ़ाकर प्रस्तुत नहीं किया गया। उसमें दुख को जीवन की सही परिस्थितियों में ठीक ढंग से बिल्कुल वैसे ही प्रस्तुत किया गया है जैसा कहानी में था। इसकी एक और ख़ास बात कि इसको प्रदर्शित करने के लिए बहुत मुश्किलों का सामना तो करना ही पड़ा और साथ ही साथ वहीदा रहमान जैसे सितारे इस फिल्म में मौजूद थे जो कि पहले से ही लोकप्रिय थे और लोकप्रियता बटोर चुके थे। अफसोस कि फिल्म को खरीदने वाला उस समय कोई नहीं था क्योंकि उनकी संवेदना समझने वाले फिल्मी जगत में कोई भी नहीं थे। साहित्य पर ऐसी फिल्में बनाना सच में कोई आसान कार्य नहीं था।
ये फिल्म कब आई और कब गई, ये इतिहास के पन्नों में दर्ज हो गई, इसके बारे में हम नहीं जान पाते। लेकिन ख़ास बात यह कि आज हम इस फिल्म पर चर्चा कर रहे हैं और पढ़ रहे हैं। पर अगर पलट कर देखें तो इस फिल्म ने बहुत सारी मुश्किलों का सामना किया। साथ ही अगर देखें तो ख़ास बातें कितनी जुड़ जाती हैं कि इस फिल्म को राष्ट्रपति पदक से भी नवाजा गया और बांग्ला एसोसिएशन द्वारा सर्वश्रेष्ठ और कई अन्य पुरस्कारों से भी सम्मानित होने का गौरव हासिल हुआ। मॉस्को फिल्म फेस्टिवल से भी इस फिल्म को पुरस्कृत किया गया। तो कितनी ख़ास बात है ना कि उन्नीस सौ छियासठ में बनी फिल्म जो कि किसी साहित्यकार ने लिखी है, उसको सिनेमा पर उतारना और इतनी बड़ी उपलब्धि हासिल करना वाकई कमाल है। इस पाठ के अनुसार शैलेंद्र 20 सालों से इंडस्ट्री में अपनी उपस्थिति कायम रखे थे, वहाँ के तौर तरीके से भी अवगत थे, किंतु वहाँ के रिवाजों में उलझकर उन्होंने अपनी आदमियत को कभी नहीं खोने दिया। उनके अनुसार तीसरी कसम रचना पर आधारित थी और उन्होंने उसका न्याय भी ठीक वैसे ही किया जैसे कि उस फिल्म में लिखा हुआ है। मुकेश जी की आवाज़ में शैलेंद्र के गीत सजनवा बैरी हो गए हमार अद्वितीय बन गया। वास्तव में कहें तो ये अभिनय के दृष्टिकोण से राज कपूर की ज़िंदगी की सबसे बेहतरीन फिल्म थी। तीसरी कसम में राज कपूर ने अभिनय किया और ख़ास बात ये देखिए कि जागते रहो में जो अभिनय किया था उससे भी शानदार अभिनय उन्होंने तीसरी कसम में किया। प्रहलाद जी लिखते हैं कि फिल्म में लगता है मानो राज कपूर राज कपूर नहीं है, वो अभिनय नहीं कर रहे, वो खुद हीरामन बन गए हैं। और इस दौरान राज कपूर अभिनय के उच्च शिखर पर कायम थे, एशिया के सबसे बड़े शोमैन के रूप में स्थापित हो चुके थे। और ऐसे में किसी एक्टर यानी किसी अभिनेता का ऐसी फिल्म को करना अपने आप में मील का पत्थर है। यानी आप देखिए कि आ, इस फिल्म में अगर आप इस पूरे पाठ को पढ़ेंगे तो इस फिल्म में राज कपूर ने किसी भी तरीके से कोई पैसे नहीं लिए हैं, उन्होंने अपनी दोस्ती के लिए ये फिल्म की और आज हम इस फिल्म की उपलब्धियों के बारे में जान रहे हैं। तो आपने देखा कि ये जो पूरा पाठ है ये कहीं ना कहीं सिनेमा के जगत को दर्शाता है और साथ ही उस समय के लोग किस तरह अपने कार्य के प्रति निष्ठावान थे, अपने ज़बान जो उन्होंने दे दी थी उस पर कार्य करते थे। सिनेमा के वो लोग जो 1960 में किसी कहानी पर, किसी साहित्य पर ऐसी फिल्म बना देना, ये सच में आसान नहीं था। आइए अब इस पाठ में कुछ-कुछ ऐसे वाक्य आए हैं, कुछ-कुछ ऐसी पंक्तियाँ आई हैं जिसको हम थोड़ा सा और विस्तार से जानते हैं। इस पाठ में एक जगह आया है, वह तो एक आदर्शवादी भावुक कवि था जिसे अपार संपत्ति और यश तक की इतनी कामना नहीं थी जितनी आत्मसंतुष्टि के सुख की अभिलाषा थी। यानी ये शैलेंद्र के बारे में कहा जा रहा है। यानी शैलेंद्र किस तरह से मुनाफे के लिए या किसी भी तरीके के यश या धन दौलत के लिए इस फिल्म के साथ आ, नहीं जुड़े हुए थे। वो इस फिल्म के साथ क्यों जुड़े थे? क्योंकि कहीं ना कहीं उनकी आत्मसंतुष्टि थी, वो इस फिल्म के साथ न्याय करना चाहते थे। वो लोकप्रियता से ज़्यादा आत्मसंतुष्टि, आत्मसंतोष, मानसिक शांति और मानसिक संतावना की ओर जुड़े हुए थे। तो ये फिल्म की खास बात शैलेंद्र से ही जुड़ी हुई है।
आइए इस पंक्ति को देखते हैं। व्यथा आदमी को पराजित नहीं करती, उसे आगे बढ़ने का संदेश देती है। इसका अर्थ है कि व्यथा, पीड़ा, दुख आदि व्यक्ति को कमजोर या हतोत्साहित अवश्य कर देते हैं, लेकिन उसे पराजित नहीं करते, बल्कि उसे मजबूत बनाते हैं। और इस पाठ में हम देख सकते हैं कि किस तरह से शैलेंद्र अपनी इस फिल्म के लिए डटे रहते हैं, जुटे रहते हैं। और कहीं ना कहीं तीसरी कसम में भी इस फिल्म को जब आप देखेंगे तो आप पहुंचेंगे कि फणीश्वरनाथ रेणु ने किस तरह से ये कहानी लिखी थी। तो यानी हर आदमी व्यथा के जीवन की एक नई सीख देता है, उससे सीखता है। व्यथा की कोख से ही तो सुख का जन्म होता है और इसीलिए व्यथा के बाद का दुख आने वाले सुख को और सुखकारी बना देता है। पंक्तियों पर चर्चा करने के बाद आइए अब हम बात करते हैं फिल्म निर्माता के रूप में शैलेंद्र की कुछ प्रमुख विशेषताओं पर। ये उनकी पहली और आखिरी फिल्म थी। उनको अधिक धन संपत्ति का लालच न था और न ही नाम कमाने की इच्छा। उन्हें तो केवल अपने आत्मसंतोष की कामना थी। और वो कलाकार के कर्तव्यों से भी परिचित थे। जैसा कि आपने देखा होगा पाठ में प्रहलाद जी ने लिखा है कि वो दर्शकों की पसंद को अच्छा और सुंदर बनाने की कोशिश करें, ये तमन्ना रखते थे। और सबसे बड़ी बात कि झूठे रंग ढंग या दिखावे को वो बिल्कुल नहीं मानते थे और ना ही उन्होंने अपनी ज़िंदगी में इसको अपनाया था। और इस तरह की कोई भी फिल्म, यानी जो शैलेंद्र का मन था, लेखक कहते हैं कि वो सच्चा कवि हृदय ही बना सकता है। इसका क्या मतलब है? यानी जो व्यक्ति साहित्य को अहमियत देता हो, जो सिनेमा में साहित्य की आवश्यकता को समझता हो, वही बना सकता है। पाठ के अंदर आप देखेंगे कि एक पंक्ति आती है, तीसरी कसम फिल्म को सेल्यूलाइट पर लिखी कविता कहा गया है। प्रहलाद जी अपने इस पाठ में इसका जिक्र करते हैं। यानी इसका अर्थ क्या है? इसका अर्थ ये है कि सेल्यूलाइट पर लिखी कविता यानी कहानी को हूबहू कैमरे की सहायता से पर्दे पर उतारना, यानी मनुष्य जीवन को जो खास तौर से हमारे निजी ज़िंदगी में चल रहा हो उसको ठीक वैसे ही पर्दे पर उतार देना, चरित्रों के मानवीय संवेदनाओं, उसकी भावुकता को रील पर ठीक वैसा उतार देना जैसा कहानी में लिखा गया है, यानी रील पर रियल लाइफ यानी रियल ज़िंदगी का फिल्मांकन। विद्यार्थियों, आइए इस पाठ के माध्यम से शैलेंद्र और राज कपूर से जुड़ी कुछ खास बातों से परिचित कराती हूँ। शैलेंद्र और राज कपूर की जोड़ी ने कई फिल्में एक साथ की। इन फिल्मों में आवारा, आग, श्री 420, चोरी चोरी, अनाड़ी, जिस देश में गंगा बहती है, संगम, तीसरी कसम, अराउंड द वर्ल्ड, दीवाना, सपनों का सौदागर और मेरा नाम जोकर जैसी फिल्में शामिल हैं।
राज कपूर के साथ शैलेंद्र की मुलाकात एक कवि सम्मेलन के दौरान हुई थी और राज कपूर को शैलेंद्र के गाने का अंदाज बहुत भाया। उन्हें उनमें भारतीय सिनेमा का एक उभरता हुआ सितारा दिखाई दिया। राज कपूर ने शैलेंद्र से अपनी फिल्मों के लिए गीत लिखने की इच्छा जाहिर की, लेकिन शैलेंद्र को ये बात रास नहीं आई और उन्होंने उनकी इस पेशकश को ठुकरा दिया। लेकिन बाद में घर की कुछ जिम्मेदारियों के कारण उन्होंने राज कपूर से दोबारा संपर्क किया और अपनी शर्तों पर ही राज कपूर के साथ काम करना स्वीकार कर लिया। राज कपूर के अलावा शैलेंद्र की जोड़ी निर्माता निर्देशक बिमल राय के साथ भी खूब जमी। शैलेंद्र अपने करियर के दौरान प्रोग्रेसिव राइटर्स एसोसिएशन के सक्रिय सदस्य बने रहे। वे इंडियन पीपल्स थिएटर इप्टा के भी संस्थापक सदस्यों में से एक थे। शैलेंद्र को विद्यार्थियों हम उनके गीतों के लिए जाने जाते हैं और सबसे ख़ास बात कि उन्हें तीन बार फिल्म फेयर अवार्ड से सम्मानित किया गया। शैलेंद्र के सिने सफ़र में उनकी जोड़ी प्रसिद्ध संगीतकार शंकर जयकिशन के साथ खूब जमी और उनके बनाए गाने ज़बरदस्त हिट हुए। शैलेंद्र ने बूट पॉलिश, श्री 420 और तीसरी कसम में अभिनय भी किया, है ना कमाल बात। और इसके अलावा उन्होंने फिल्म परख 1960 के संवाद भी लिखे थे। विद्यार्थियों, आपको जानकर शायद हैरानी हो कि शैलेंद्र ने वर्ष 1966 में तीसरी कसम का निर्माण किया, लेकिन बॉक्स ऑफिस पर इसकी असफलता के बाद उन्हें गहरा सदमा पहुंचा और इसके बाद उनके मित्रों ने उन्हें किसी प्रकार का सहयोग करने से इनकार कर दिया। फिल्म तीसरी कसम की असफलता के बाद उन्हें दिल का दौरा पड़ा। विद्यार्थियों, आप ये देखेंगे कि कैसे एक कहानी पर बनी फिल्म एक तरफा सफलता के नए कीर्तिमान गढ़ती है, लेकिन वहीं अपने समय में उसे वो शोहरत और सफलता हासिल नहीं हुई जिसकी वो असल में हकदार थी। अगर हम आज के कमर्शियल सिनेमा यानी व्यावसायिक सिनेमा की बात करें तो पाएंगे कि शायद ही कोई प्रोड्यूसर या निर्माता होगा जो किसी साहित्य पर फिल्म बनाता है, और इसीलिए आप देखेंगे कि समाज का बहुत बड़ा वर्ग साहित्य से अछूता रहता है। साहित्य और सिनेमा का संगम अपने आप में कितना अनूठा है, लेकिन बात हमेशा कहाँ आकर रुकती है? सिनेमा के हिट और सुपर हिट के कल्चर पर। जैसा कि पाठ के शुरुआत में आपने देखा भी है और ये लिखा हुआ है कि कोई भी शुक्रवार ऐसा नहीं होता जब कोई नई फिल्म नहीं लगती हो और हर शुक्रवार फिल्म बदल जाती है। तो फिर ऐसे में फिल्में, यानी वो फिल्में जो कि कमर्शियल ढंग से नहीं बनी हैं, जो कमर्शियली हिट नहीं हो सकती हैं, उसका चलना कितना मुश्किल होता है। साठ के दशक में ऐसा जोखिम लेना बहुत बड़ी बात थी और आप सभी इस बात पर ध्यान दें कि एक ऐसा ज़माना जहाँ पर विश्वास या यूँ कहें कि ज़बान का यकीन करना कितनी बड़ी बात थी। जैसे पाठ में आप एक जगह देखेंगे कि राज कपूर कहते हैं कि वो इस फिल्म के लिए एक भी रुपए नहीं लेंगे और एक कमर्शियल एक्टर के रूप में ऐसी बात कहना उस पर खरे उतरना अपने आप में बहुत बड़ी बात है। शैलेंद्र ने लिखा भी है कि वो जब राज कपूर के पास तीसरी कसम की कहानी सुनाने पहुंचे तो कहानी सुनकर उन्होंने बड़े उत्साहपूर्वक काम करना स्वीकार कर लिया, पर तुरंत गंभीरतापूर्वक बोले, मेरा एडवांस देना होगा। शैलेंद्र को ऐसी उम्मीद नहीं थी कि राज कपूर अपनी दोस्ती का ये बदला लेंगे। शैलेंद्र का मुरझाया हुआ चेहरा देखकर बोले कि निकालो एक रुपए पूरा एडवांस। शैलेंद्र इस बात को सुनकर मुस्कुरा दिए। तो यानी विद्यार्थियों, आप ये देखिए कि हम एक ऐसे समय की भी बात कर रहे हैं कि जहाँ पर ज़बान, विश्वास और दोस्ती की अहमियत है। फिल्म जगत में ऐसा पाना, ऐसा मुमकिन हो पाना बहुत मुश्किल। फिल्मी जगत की एक अपनी चुनौतियां भी होती हैं। मसलन किसी फिल्म को हिट होने के लिए बहुत सारे कारक होते हैं और राज कपूर ने शैलेंद्र को इसके लिए आगाह भी किया था, लेकिन इस फिल्म में तथाकथित हिट होने वाले कारकों का इस्तेमाल नहीं किया गया। पाठ में भी आप देखेंगे कि प्रहलाद अग्रवाल ने एक वाक्य या यूं कहूँ कि मुहावरे का प्रयोग किया है, दो से चार बनाना। यानी एक प्रोड्यूसर होने के नाते मुनाफे या पैसे से पैसे बनाने वाले दृष्टिकोण से शैलेंद्र ने ये फिल्म नहीं बनाई। आप देखिए उनके गीतों में भी ये भाव दिखाई देता है। मेरा जूता है जापानी, ये पतलून इंग्लिशतानी, सर पर लाल टोपी रखे फिर भी दिल है हिंदुस्तानी। ऐसे गीत लिखने वाले गीतकार शैलेंद्र ही हो सकते हैं। अब अगर हम फिल्म के एक सीन पर बात करें, आ, मैं चाहूँगी इस पाठ को पढ़ने के बाद आप ज़रूर ये फिल्म देखिएगा तो शायद आप इस सीन को समझ पाएँ। इस फिल्म में आप देखेंगे कि एक जगह कजरी नदी के किनारे घुटने मोड़कर गीत गाते हुए हीरामन हीराबाई से पूछता है, मन समझती है ना आप? तब हीराबाई जुबान से कुछ नहीं कहती, परंतु आंखें बोलती हैं। और ऐसे दृश्य जहां भाषा से परे जाकर कोई सीन पर्दे पर ठहर जाए, हिंदी सिनेमा में ऐसी अभिव्यक्तियां बहुत कम देखने को मिलती हैं। पाठ और फिल्म को देखते हुए आप समझेंगे और ये जानेंगे, मेरे ख्याल से महसूस कर पाएंगे कि हमारी फिल्मों की सबसे बड़ी कमज़ोरी होती है कि उसमें लोक तत्व का अभाव होता है, वे ज़िंदगी से दूर होती हैं। यदि त्रासद स्थितियों को चित्रांकन करना भी होता है तो उसे हम बहुत ग्लोरीफाई कर देते हैं। यहाँ हम यानी फिल्में या फिल्मकार जो होते हैं वो ग्लोरीफाई कर देते हैं। दुख का ऐसा विभत्स रूप प्रस्तुत होता है जो कहीं ना कहीं हकीकत के करीब नहीं ठहरता। फिल्में अक्सर आम जीवन से बहुत दूर हो जाती हैं, अर्थात उसमें वास्तविकता जैसा कुछ भी नहीं होता। तीसरी कसम की ये ख़ास बात थी कि वह दुख को भी सहज स्थिति में जीवन सापेक्ष प्रस्तुत करती है। जैसा कि मैंने पहले भी बताया कि दुख को बढ़ा चढ़ाकर इस फिल्म में बिल्कुल भी प्रस्तुत नहीं किया गया है। तो ऐसी ही बारीकियों से सजाई गई थी ये फिल्म तीसरी कसम।
और इन्हीं सारी बातों को प्रहलाद जी ने अपने इस पाठ तीसरी कसम के शिल्पकार शैलेंद्र में बयां किया है। आशा है कि आप इस पाठ को पढ़ने के बाद उन तमाम फिल्मों को ज़रूर ढूंढेंगे जो साहित्य पर आधारित हैं और इस फिल्म को भी ज़रूर देखेंगे। इसी के साथ मैं यहाँ पर विराम लेती हूँ। आशा है कि आप इस पाठ को अच्छे से समझे होंगे, आपको आनंद आया होगा। नमस्कार।